टाइप एट की बात करते हैं। सीता ने किसी परीक्षा में 180 अंक प्राप्त किए, वह 30 अंक से फेल हो गई। अब उसके पास कुल अंक कितने हैं? तो सीता के जो मार्क्स हैं, पास जो अंक है वो कितने हैं? 180। अगर उसको 30 और मिल जाए, 30 और मिल जाए, टू टेन हो जाएंगे, 210 हो जाएंगे, जिससे वो क्या हो जाएगी? पास हो जाएगी, मतलब उत्तीर्ण हो जाएगी। अब ये बोल रहा है कि यदि परीक्षा का उत्तीर्णांक ही तीस परसेंट है, मतलब तीस परसेंट वाला ही पास हो रहा है, और यहाँ पर उत्तीर्ण करने के लिए कितने नंबर चाहिए? दो सौ दस नंबर चाहिए, और मतलब तीस परसेंट ही दो सौ दस के इक्वल है। तो हमें क्या करना है? कुल पूर्णांक निकालना है। तो कुल पूर्णांक को मान लेते हैं एक्स, एक्स उस एक्स का अगर तीस परसेंट निकालते हैं तो वो दो सौ दस आता है। तो एक्स का जब तीस परसेंट निकालेंगे, तीस परसेंट है वो कितना आना चाहिए? दो सौ दस, क्योंकि दो सौ दस ही उत्तीर्णांक है पास करने के लिए। अब परसेंट हटाएंगे तो भी नीचे कितना आ जाएगा? सौ आ जाएगा। मल्टीप्लाई कितना है? दो सौ दस। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे तो दो सौ दस मल्टीप्लाई हंड्रेड अपॉन में कितना आ जाएगा? तीस आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये कट गया सात, एक इसका जीरो, एक इसका जीरो, कितना हो जाएगा? सात सौ मार्क्स। कुल कितने मार्क्स होंगे? सात सौ मार्क्स होंगे। अब आता है टाइप नंबर नाइन की बात कर लेते हैं। किसी कक्षा में तीस परसेंट छात्र संस्कृत में है और पच्चीस परसेंट छात्र अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण होते हैं। मतलब अनुत्तीर्ण का मतलब क्या होता है? फेल होते हैं। यदि दोनों विषय में दस परसेंट छात्र अनुत्तीर्ण हुए, दोनों विषय में कितने परसेंट है? दस परसेंट छात्र हैं। तो हमें निकालना है कुल अनुत्तीर्ण। पहले तो सबसे पहले कुल अनुत्तीर्ण निकालना है। तो कुल अनुत्तीर्ण निकालना है, उसका फॉर्मूला क्या होता है? ए प्लस बी। जितने भी सब्जेक्ट हैं, जैसे कि संस्कृत हो गया, अंग्रेजी है, उसको ए मान लिया, इसको क्या मान लिया? बी मान लिया। इन दोनों को ऐड करना है और दोनों विषयों में जो हुआ ना उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, उसको मान लेते हैं सी। अगर मान ले कि इसी जगह अनुत्तीर्ण की जगह उत्तीर्ण होता तो भी हमें क्या करना है, इसका भी अनुत्तीर्ण हो, कुल अनुत्तीर्ण निकालना है तो इसका अनुत्तीर्ण, इसका अनुत्तीर्ण, इसका ही अनुत्तीर्ण। अगर उत्तीर्ण निकालना है तो इसी का उत्तीर्ण होता, इसी दूसरे सब्जेक्ट का उत्तीर्ण होता है और दोनों सब्जेक्ट का जो उत्तीर्ण है वो सब्ट्रैक्ट कर देते, तो वहां से हमें कुल अनुत्तीर्ण निकल जाते हैं। अब हमें पता चल गया कुल अनुत्तीर्ण कितने हैं, वो निकाल लेते हैं। ए विषय में कितने हैं? पच्चीस परसेंट। दूसरे में कितने हैं? दूसरे में पहले में तीस है, दूसरे में पच्चीस है, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। एक ही बात है, दोनों उल्टा कर लेना, या तीस कर लेना या पच्चीस कर लेना, और जो दोनों सब्जेक्ट में तीस, तो तीस और पच्चीस कितने हैं? पिचपन, पिचपन माइनस दस कितने हो गए? पैंतालीस। तो पैंतालीस परसेंट जो छात्र है ना, वो परसेंट में पूछा है तो कुल कितने परसेंट छात्र अनुत्तीर्ण हुए, तो परसेंट में पैंतालीस परसेंट छात्र निकाल। तो इसका फॉर्मूला याद रखना है, कुल अनुत्तीर्ण निकालने का फॉर्मूला है A plus B minus C. तो अनुत्तीर्ण की बात करें तो अनुत्तीर्ण इसका, अनुत्तीर्ण इसका, अनुत्तीर्ण, हर चीज में अनुत्तीर्ण चलना चाहिए। अगर उत्तीर्ण की बात कर रहे हैं तो उत्तीर्ण ही चलना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन है, नेक्स्ट टाइप आपके सामने दे रखा है। टाइप नंबर टेन, किसी कक्षा में कितने साठ परसेंट छात्र विज्ञान में, सत्तर परसेंट छात्र हिंदी में अनुत्तीर्ण। यहाँ बात कर रहे हैं, उत्तीर्ण की बात कर रहे हैं, उत्तीर्ण है, और पंद्रह परसेंट छात्र दोनों विषय में अनुत्तीर्ण है, इसमें अनुत्तीर्ण की बात कर रहे हैं। जब अपनों को निकालना है कि अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या निकालनी है, तो अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या कितनी होगी? तो अनुत्तीर्ण चल रहा है, कुल निकालने का फॉर्मूला क्या है? A plus B minus C. इसका भी अनुत्तीर्ण होना चाहिए, इसका भी अनुत्तीर्ण, इसका भी अनुत्तीर्ण। यहाँ तो देर का है, उत्तीर्ण देर का है। तो अपने क्या कहते हैं, विज्ञान जो विषय है उसमें उत्तीर्ण कितने हैं? Sixty percent. तो अनुत्तीर्ण कितने होंगे? अनुत्तीर्ण की बात कर ले तो हंड्रेड में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, चालीस परसेंट हो गए। अब बात कर लेते हैं हिंदी की। हिंदी में उत्तीर्ण सत्तर परसेंट है, अनुत्तीर्ण की बात कर रहे हैं सौ माइनस हो जाएंगे सत्तर, तीस परसेंट अनुत्तीर्ण। अब निकालते हैं कुल अनुत्तीर्ण। अनुत्तीर्ण निकल गया, ये इसको ए मान लिया, इसको बी मान लिया। ए और बी को दोनों को ऐड करना है और दोनों सब्जेक्ट में जो अनुत्तीर्ण है वो माइनस कर देंगे। तो ए और बी को ऐड कर लो, चालीस परसेंट, चालीस कहाँ हम्म चालीस है प्लस तीस माइनस पंद्रह, सत्तर में से पंद्रह गए, सत्तर माइनस पंद्रह, तो कितने परसेंट हो गए? पचपन परसेंट हो गए। पचपन परसेंट अभी परसेंट के अंदर है, तो पचपन परसेंट है ना, ये परसेंट में, लेकिन इसने पूछा है छात्र कितने जो परीक्षा में है वो बैठे हैं, तो बताओ परीक्षा में छात्र कितने बैठे वो निकालना है। अभी फिलहाल हमने क्या निकाला है, अनुत्तीर्ण छात्र है ना वो निकाला है। अनुत्तीर्ण छात्र पचपन परसेंट है और यहाँ अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या कितनी दे रखी है, दो सौ बीस। तो हम मान लेते हैं कुल छात्र कितने मान लेते हैं, एक्स। उसमें से एक्स का पचपन परसेंट है वो फेल हो जाते हैं। एक्स का पचपन परसेंट फेल होने वाले की संख्या कितनी है, दो सौ बीस। ये दो सौ बीस इसके इक्वल परसेंट है, परसेंट हटाएंगे, नीचे हंड्रेड, दो सौ बीस, दो सौ बीस को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे और पचपन का डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ से आ जाएगा चार सौ जो छात्र है ना वो अपने पास है। कुल परीक्षा में बैठे गए छात्रों की संख्या चार सौ है। अगले टाइप की बात कर लेते हैं।
टाइप नंबर इलेवन, किसी चुनाव में दो प्रत्याशी है, एक खड़ा हुआ इधर, दूसरा दो प्रत्याशी खड़े हुए हैं, एक प्रत्याशी को पैंसठ परसेंट मिले तो टोटल परसेंट कितने होते हैं? हंड्रेड होते हैं। बाकी बचे हुए किसको मिल गया? इसको मिल गया पैंतीस परसेंट। चल भाई ये ले गया पैंतीस परसेंट। अब उसने कहा वह जो पहला प्रत्याशी है ना वो इक्कीस सौ मतों से विजयी हुआ, मतलब इसने इससे इक्कीस सौ मत है ना, इक्कीस सौ वोट ज्यादा लाए। तो पहले अपने परसेंट के अंदर बात कर रहे हैं तो वोट परसेंट में ज्यादा कितने हैं? वोट परसेंट में पैंसठ माइनस पैंतीस सब्ट्रैक्ट कर दिया, कितना आ गया? तीस परसेंट वोट ज्यादा है। वही तीस परसेंट किसके बराबर है? इक्कीस सौ के बराबर है। तो कुल टोटल वोट मान लेते हैं एक्स, कुल वोट है एक्स, ठीक है। एक्स का आप क्या करेंगे, टोटल निकाल लेते हैं। एक्स का जो भी है अपने पास बचा हुआ है तीस परसेंट, तीस परसेंट कितना जगह इक्कीस सौ के बराबर। एक्स मल्टीप्लाई तीस परसेंट हटाएँगे तो नीचे hundred equal to cross multiply कर देते हैं, इसको दो जीरो से मल्टीप्लाई कर दिया, इधर तीस, ये मल्टीप्लाई में इधर किसमें चला जाएगा, डिवाइड में, इसका डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सात हजार वोट से टोटल वोट पड़े थे सात हजार, सात हजार जो वोट है ना वो टोटल पड़े हैं एग्जाम, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइप पढ़ेंगे।